शास्ति नगर सुपेला में स्थित बीम शाह अस्पताल की जच्चा बच्चा वाड में पहली संतान के रूप में भिलाई निवासी महिला ने एक बेटे को जन्म दिया था बच्चे का जन्म सात्वी महिने में होने के कारण जहां वा पूरी तरह मा के गर्व में विक्सित नहीं हुआ था वहीं बच्चे का भार भी कम था जिसकी हालत को देखते हुए अस्पताल में तैनाथ शिशुरोफ जचग्य डॉक्टर स्वदेश वर्मा ने बच्चे को जहां इंकू ईवेटर मशीन में रखा वहीं उसके कम भार और अन्ने समस्याओं का उपचार शुरू किया मंगलवार को बच्चे के सामान ने होने पर उसे पारेवारी सदस्यों को सौपा गया गौर्टलपा के शिमती रेखा की अपेक्षित प्रसवती थी जुलाई 2023 में थी लेकिन उनके गर्भकाल के साथे माह में ही उनका बलड ट्रेशर अतिदिक भढ़ने लगा जिसके करान गर्भकाल पूर्ण होने की प्रतिक्षा करना संभव नहीं था इसलिए मां और बच्चे की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए मैं 2023 में ही शिमती रेखा का आपाकालिन प्रसव ऑपरिशन द्वारा करवाए गया इस साथ माह में जन में नवजाद बच्चे को सांस लेने में काफी कठिनाईयां थी और नवजाद के फेफड़े भी बहुत कमजोर थे नवजाद को बीमशा उस्पताल के NICU शिचु एवं बाल लिरोग शिशक के डॉक्टर स्वदेश वर्मा की देखरेक में भरती करवाए गया जहां नवजाद को सी पैप पर रखा गया साथी फेफड़े की छमता बढ़ाने के लिए सरफेक्टेंट इंजेक्शन भी दिये गए नवजाद की स्थिती में धिरे-धिरे सुधार होता नजर आया साथी वर्तमान समय में उसको उस्पताल से डिस्चार्ज भी किया जा रहा है हम बताते नवजाद के स्वस्थ होने से उसके माता पिता और रिष्दार काफी खुश नजर आये और यह सब संभव हो सका बी एम शाँ अस्पताल के नायसी यू में मौझूद आधूनिक उपकरन, इंफ्रास्ट्रक्चर एवं नायसी यू की टीम की कड़ी महनत और उचित देखभाल से हॉस्पिटल के मेडिकल डिरेक्टर डॉक्टर जैकुमार तिवारी एवं डिरेक्टर आउपरेशन डॉक्टर अरुन मिश्रा ने इस काम के लिए डॉक्टर स्वदेश वर्मा एवं समस्थ नायसी यू टीम को शुपकाम नाय दी साथ ही उन्हें इसी तरह के कारे करने के लिए प्रोसाहिद भी किया कार्षा पैदा है तो तो उसको सांस देने में काफी ज्यादा तकलीफ को रही थीजिए हमने इसा महा होते हैं पेवरिटीक से विक्सित नहीं ह inquiry है कि अगर नॉमल एक टर्म बेबिग जो नॉमार में पैता होता है उसका लंग्स अगर हम एसे उधारण के तौर पर अगर लंग इतना है तो प्रि मेंच बच्चे का लंग वॉल्युम और कम होता है तो वैसी पर इस्तिति में बच्चे को सांस दिन में तख्लीफ ना थी है तो प्रिपएप मशीन भटा दी इवाम बच्चे को ऑक्सियंद पर शिफ्ट किया अगले एक दो दिनों मैं वो भी हटा दिया उसके लिए कुछ मैडिकेशन दिये हैं हम अलड़ी प्रिपएवर ते उस चीज को लेगे क्योंकि प्रिमेचर बच्चे में इश्यू आते हैं चौथे दिन से उसने दूद पचाना थोड़ा थोड़ा शुरू किया अभी बच्चा बिल्कुल ठीक है और अच्चे से दूद पचा रहा है अपने आप रोक के डिमांड करके फुद से फीट कर रहा है तीसरा एक बड़ा इश्यू आता है जो प्रिमेचर वेबीज होते हैं उनमें इंफेक्शन का बहुत ज्यादा खत्रा होता है क्योंकि इम्मृटी बिल्कुल भी नहीं है अगर इम्मृटी डवलप नहीं है तो इंफेक्शन होना सभाविक है कोई भी जड़ा सा भी अगर क लिए बहुत अच्छी से काम किया और हमने वन स्टाफ वन बेवी पालिसी ह्ड़ो की जिसमें एग बेवी को एक ही स्टाफ देखेगा वो स्टाफ कोई दूसरा काम नहीं करता, वो किबल उस बिच्चे को ही लेखेगा, तो ये policy फॉलो की और उसका results भी हमारे सामने हैं, कल हमने उसको NICU से मा के पास shift कर दिया था, मा के पास 24 गंटे रखा ताकि मा भी उसके लिए अच्छे से train हो जाए, NICU में पहले हम मा को ब तिष्चित बियेमशा उस्पिटल, बहुत ही कम समय में अपनी पहचान देश-प्रदेश में बना चुका है, यही कराने कि यहां से स्वस्थ होकर निकले परिजन, काफी संतुष्ट हैं, और अस्पताल की भूरी-भूरी प्रशंसा करते नजर आते हैं, ग्रेंड-ACN News के लिए प्रविन मिर्जी के साथ, शाहिन खान की रिपोर्ट